नमस्कार दोस्तों, क्या अश्लील वीडियो देखना यानी पोर्न वीडियो देखना भारत में अपराध है? यदि कोई व्यक्ति अपने मोबाइल पर या लैपटॉप पर या कंप्यूटर में किसी प्रकार की पोर्न सामग्री, जिसे हम अश्लील सामग्री कहते हैं, वेबसाइट के जरिए, किसी वीडियो के जरिए यदि कोई व्यक्ति देखता है तो क्या यह अपराध माना जाएगा? आज इसी टॉपिक पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि क्या भारत में पोर्न वीडियो देखना यानी अश्लील वीडियो देखना अपराध होता है या नहीं होता है। अश्लीलता क्या होती है, अश्लीलता का क्या मापदंड है और भारत में पोर्नोग्राफी से संबंधित यानी अश्लीलता से संबंधित कौन-कौन से कानून हैं और कौन-कौन सी धाराएँ हैं जिसके अंदर क्या-क्या बातें बताई गई है। आज के इस छोटे से वीडियो लेक्चर में इस टॉपिक को हम प्रभावशाली ढंग से कंप्लीट करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। क्या भारत में अश्लील वीडियो देखना भारत में क्या अपराध है, इस बिंदु को आज हम लोग कवर करते हैं। तो सबसे पहले परिचय करते हैं कि ये अश्लीलता होती क्या है। सबसे पहले तो हम इसको डिफाइन करें, अश्लील शब्द होता क्या है। हम लोगों ने अनेक बार सुना है ऑप्सीन या वल्गैरिटी, इसको इंग्लिश में ऑप्सिनिटी यानी अश्लीलता को ऑप्सिनिटी या वल्गैरिटी कहा जाता है। तो अब ये अश्लीलता है क्या? हम सभी जानते हैं कि हमारा प्रादुर्भाव जो है आदि मानव से हुआ है और जब हम आदि मानव थे तब हम कपड़े भी नहीं पहनते थे, नग्न अवस्था में इधर उधर घूमते थे और पूरा कबीला का कबीला यानी पूरा समाज नग्न होता था। तो क्या उस समय सब लोग अश्लील थे? अब प्रश्न ये उठता है कि यदि पूरा समाज नग्न था तो तो कोई अश्लीलता नहीं है, लेकिन यदि आज पूरा समाज यदि कपड़े पहन रहा है और कुछ लोग बिना कपड़े के बाहर घूम रहे हैं तो ये अश्लीलता की श्रेणी में आ जाएगा। तो अश्लीलता का मापदंड बड़ा ही विचित्र है। आइए स्टार्ट करते हैं। हम लोग खजुराहो की मूर्ति देखते हैं। अनेक मूर्ति कला में आपको इस प्रकार के मूर्तियां देखने को मिलती है, इस प्रकार के चित्र देखने को मिलते हैं जो हमें प्रथम दृष्टया अश्लील लगते हैं, लेकिन कई कलाकार कला कला की दृष्टि से यदि देखा जाए तो वह अश्लील नहीं होते। तो कई लोगों का यह भी मानना होता है कि अश्लीलता व्यक्ति की नज़र में होती है या व्यक्ति की दृष्टि में होती है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अश्लीलता क्या है, इस अश्लीलता यानी ऑब्सिनिटी या वल्गैरिटी को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? तो नॉर्मली जिसको फूहड़ कहा जाता है या जिसको भद्दा कहा जाता है वह अश्लीलता होती है। लेकिन हो सकता है कि कुछ लोगों की दृष्टि में वो भद्दा हो, लेकिन कुछ लोगों की दृष्टि में वो फैशन हो। आजकल आप देखते हैं कि कई लोग फटी हुई जीन्स पहन के घूम रहे हैं, तो ये फटी हुई जीन्स पहनकर घूमना कुछ लोगों के लिए फैशन हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए भद्दापन हो सकता है, फूहड़ता होती है। कई लोगों ने महिलाएं साड़ी पहनती है, एक साड़ी पहनने का तरीका अलग-अलग होता है, तो कई लोगों के लिए वो फैशन की दृष्टि से हो जाता है, कई लोगों की दृष्टि से वो फूहड़ या भद्दापन माना जाता है। तो कहने का मतलब यह कि प्रचलित समाज जो हमारा वर्तमान समाज है, ना कि पुराना समाज या आने वाला समाज, उसकी बात नहीं हो रही, क्योंकि समय काल परिस्थितियों के अनुसार ये सारी बातें बदलने वाली है। तो प्रचलित समाज की मान्यताओं में जो लोग इसको अमान्य मानते हैं उसको हम अश्लील अथवा फूहड़ बोल सकते हैं। यानी ऑप्सिन और वल्गैरिटी जो होती है वो प्रचलित समाज की दृष्टि में यदि अमान्य है तो इसलिए अश्लीलता कहा जा सकता है। हम ये भी कह सकते हैं कि अश्लीलता वो होती है जो कामुकता यानी काम वासना को बढ़ावा देती हो, ऐसे कोई कृत्य जो किसी व्यक्ति की काम वासनाओं को बढ़ावा दे रही है, किसी व्यक्ति के मन में गंदे विचार या गलत विचार ला रही है और ब्रह्मचर्य जो है उससे उसे विमुख करने का प्रयास कर रही है, तो ऐसे प्रकार के कृत्यों को अश्लीलता की श्रेणी में रखा जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको उदाहरण दिया आदि मानव का, तो पहले आदि मानव नग्न अवस्था में ही सभी लोग नग्न होते थे, तो तब तो उसको अश्लील नहीं माना जाता था। लेकिन समाज की दृष्टि भी बहुत महत्वपूर्ण होती है कि समाज किस दृष्टि से किसी व्यक्ति को देख रहा है। कई बार पूर्ण वस्त्र पहने हुई महिला के प्रति भी अश्लील, उसे अश्लील कहा जा सकता है और कई बार किसी नग्न को भी अश्लील नहीं कहा जा सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि क्या परिस्थितियाँ हैं और क्या उसका उस समय का मापदंड है। इसके बाद यदि हम बात करें तो इसके ऊपर क्या-क्या कानूनी पहलू हैं इसके। यदि कानूनी अर्थ देखें हम अश्लीलता का, तो अश्लीलता वो होती है जो व्यभिचार का जन्म दे। व्यभिचार मतलब व्यक्ति को कामुकता का जन्म दे, गलत विचारों का जन्म दे और उकसाने वाली हरकतें यदि कोई व्यक्ति करता है, कोई उकसाने वाली हरकतें इशारे करता है, तो ये सब अश्लीलता की श्रेणी में आता है। ये कानूनी अर्थ है। अब यदि हम बात करें कि क्या पोर्नोग्राफी देखना यानी क्या अश्लील वीडियो देखना अपराध है क्या, तो सीधे-सीधे भारतीय दंड संहिता में इसे कहीं पर भी अपराध के रूप में नहीं बताया गया है। लेकिन कई जगहों पर पोर्नोग्राफी को लेकर सजाएँ भी होती है और धाराएँ भी लगती है। हम उन बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। Is watching porn a crime in India? क्या पोर्न देखना भारत में क्राइम है? तो ये कहीं पर भी क्राइम नहीं है। हालाँकि पोर्नोग्राफी होती क्या है? पोर्नोग्राफी मतलब अश्लील फोटोज को, अश्लील चित्रों को, अश्लील वीडियोस को, अश्लील वेबसाइट्स को सर्कुलेट करना जिसमें सेक्सुअल एक्शन है, मतलब यौन संबंध या ना यौन संबंधित एक्टिविटीज होती है जो किसी व्यक्ति में सेक्सुअल एक्साइटमेंट यानी काम वासना के प्रति एक्साइटमेंट लाती है, उसी को ही अश्लीलता या अश्लील कंटेंट कहा जाता है। इसको पोर्नोग्राफी भी कहा जा सकता है। ये वेबसाइट के माध्यम से भी आती है। अनेक जगहों पे किताबों में अश्लील किताबें होती है, अश्लील साहित्य होता है, अश्लील फिल्म फिल्में बनती है, अश्लील वीडियोस होते हैं, अश्लील मैगजीन, पत्र पत्रिकाएँ और अश्लील पिक्चर्स यानी चित्र। ये वेबसाइट के माध्यम से सर्कुलेट भी होती हैं, कंप्यूटर के माध्यम से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में सर्कुलेट होती है, वेबसाइट टेक्स्ट के माध्यम से। और यदि हम पोर्न देखना अपराध है या नहीं है उसको देखें तो पूरे आईपीसी में डायरेक्ट ऐसा कोई सेक्शन नहीं है जो इसे अपराध बताता हो। लेकिन पोर्नोग्राफी से संबंधित कुछ चार कानून हैं जिन कानूनों के बारे में आपको जानना जरूरी है।
सबसे पहले ये चार कानून हैं जो अश्लीलता और पोर्नोग्राफी से कनेक्टेड होते हैं। सबसे पहले हमारे देश का सबसे बड़ा कानून, जिसे हम आईपीसी कहते हैं, इंडियन पिनल कोड 1860, भारतीय दंड संहिता 1860 की दो धाराएँ दो सौ बानवे और दो सौ तिरानवे, ये आपको याद होनी चाहिए। 292 और 293 में अश्लील साहित्य बेचना, अश्लील चित्र लेना, अश्लील चित्र खरीदना, बेचना, तो ऑब्सेनिटी से संबंधित ये दो सेक्शंस हैं जो आईपीसी में लागू होते हैं। और उसके बाद हम बात करते हैं हमारे देश के दूसरे इंपॉर्टेंट कानून की, जिसका नाम है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट, जिसे हम सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम कहते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम वर्ष 2000 में बना था और ये साइबर पोर्नोग्राफी को भी कवर करता है। साइबर मतलब कंप्यूटर और इंटरनेट के माध्यम से जो पोर्नोग्राफी होती है उसके बारे में भी IT act cover करता है। इसकी दो धाराएं इंपॉर्टेंट है। एक धारा छाछठ ई, सेक्शन 66 ई कहता है कि कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति की सहमति के बिना उसका फोटो यदि सर्कुलेट कर देता है तो यह एक प्रकार का अपराध है, क्योंकि हर व्यक्ति को राइट टू प्राइवेसी है। प्राइवेसी मतलब हर व्यक्ति को निजता या एकांतता का अधिकार है। सेक्शन 67 ये कहता है कि कोई व्यक्ति कंप्यूटर के जरिए, इंटरनेट के जरिए कोई अश्लील सामग्री किसको भेजता है तो ये ऑप्शन मटेरियल भेजने पर भी ये धारा अट्रैक्ट होती है, ये धारा उसके लिए दंड का प्रावधान करती है। तीसरा कानून पॉक्सो अधिनियम 2012। पॉक्सो नाम से स्पष्ट है, prevention of the children from the sexual offence act, यानी लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012। इसमें मेल चाइल्ड हो या फीमेल चाइल्ड हो, उनसे संबंधित यदि कोई व्यक्ति उनका फोटो लेता है, अश्लील चित्र लेता है, तो धारा 14 क्लॉज 1 में 5 साल की सजा एवं जुर्माने का प्रावधान किया गया है। और सबसे आखिरी एक और इंपॉर्टेंट कानून है स्त्री अशिष्ट निरूपण अधिनियम, जिसे हम कहते हैं वुमेन्स इनडिसेंट रिप्रेजेंटेशन एक्ट, यानी महिलाओं का अशिष्ट तरीके से रिप्रेजेंटेशन करना, मतलब निरूपण करना, 1986 का एक कानून है। इस कानून के अंतर्गत भी इस प्रकार के मटेरियल के ऊपर रोक लगाई गई है। तो यह है मित्रों आज के इस टॉपिक के बारे में हम लोगों ने चर्चा की। क्या पोर्न देखना अपराध है? तो डायरेक्टली ऐसा कोई सेक्शन नहीं है, लेकिन सर्कुलेट करना यह अपराध में माना जाएगा। Thank you for watching this video. YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। Thank you so much.